पंजाब कॉंग्रिस सरकार में मचा घमाचान शांत होता नहीं दिख रहा है सियम अमरंदर सिंग और नौजो सिंग सिद्धू के बीच कोल्ड वार जो है वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है वहीं इसी बीच विपक्षी पार्टी भी कॉंग्रिस पार्टी में मचे इस घमाचान के बाद चुटकी लेने से पीछे नहीं अट रही बीजेपी पंजाब अधक शुयत मलिक ने सिद्धू को गदार कहा है तो वहीं सिमरजीत सिंग बैंस ने सिद्धू को पार्टी प्रधान का ओफर तक दे डाला अस रिपोर्ट पे देखिए पंजाब का उंग्रेश सरकार में मचे घमासान शान्त होता ही नहीं दिख रहा कैबनेट मंतरी नोजो सिंग सिद्धू की आकरामक देवर लगातार कायम है तो कैप्टन अमरंदर सिंग ने भी रुकब और कड़ा कर लिया है सिद्धू की ओर से लगातार उनके नेतुरत्य को चुनोती देते रहे हैं तो हैसीम अमरंदर भी सिद्धू के तंच के बाद उनके पंक कतर दिये कैप्टन अमरंदर सिंग ने मंतरी मंडल में फेर वदल कर सिद्धू से शहरी विकास मंतराले चीन लिया और नोजोस सिंग सिद्धू को उर्जा मंतराले का कारिभार स्टूप दिया कैप्टन अमरंदर सिंग ने सिद्धू समेथ कई मंतरी के विभागों में विफेर वदल किये लेकिन नोजोस सिंग सिद्धू ने मंतराले का कारिभार नहीं समाला सिद्धू और अमरिंदर के टकराओं के बाद पंजाब कॉंग्रेस में गुठबादी अब और देज हो गई है जिसके बाद विपक्षी दल इसका फायदा भी उठा रहे है तो गहें सिद्धू को पाकिस्तान तक जाने की नसीहतें दे रहे हैं लोकिल सब पार्टी के धेक्स सिमर्जी सिंग बैंस ने नोजोस सिद्धू को सीधे तोर पर आफर देते हुए कहा कि सिद्धू PTA में शामवे और पार्टी का नेतरत तो करें 2022 में पार्टी का CM चेहरा सिद्धू होंगे पहला बीजेपी ना नहीं बढ़ी हों कांगर्स ना नहीं बढ़ी क्योंकि बड़ी पदर थे ना पार्टी हैं देंदर जिड़े लोक ने और क्रप्ट ने बहुत कट गिंदी दिवेचे मानदार है गया सो असी खुला सिद्धा देने आप आपस आजो दोजार बाईदा तो अनू मुखमंत्री पेश करके पंजाब दिंदर दौरा स्टार्ट कर दे गल्त फैस्ट ना रह रहे हों वहीं बीजेपी प्रदेश अधक श्राइत मलिक ने सिद्धू पर तंज कस्ते हुए कहा कि सिद्धू मौका परस्त है पहले बीजेपी पार्टी को दोखा दिया अब कॉंग्रेस पार्टी को दोखा देंगे सिद्धू के बीच चल रहे इस कोड़ वार ने जश्चिंगारी को हवा दी है उसकी लपटे सियासत में एक नया उवार लेकर आई हैं झाले लेकर आई हैं